Hello friends, welcome to editorialanalysis by simplifiedcivilservices. आज 11 नवंबर को छोटी दिवाली की आप सभी को शुभकामनाएँ। आज जो आर्टिकल डिस्कस किए जाएँगे वो है seeding clouds to clean the air. इसमें क्लाउड सीडिंग, उसकी एप्लीकेशन और चैलेंजेस को पढ़ेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है the rise of the matter. इसमें स्टबल बर्निंग को कैसे रोका जाए, जो सॉल्यूशंस दिए गए हैं, टोटल पाँच सॉल्यूशन हैं, उसको अच्छे से पढ़ेंगे, वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अशोक गुलाटी जी जो कि इकोनॉमिस्ट हैं, उनके द्वारा ये सॉल्यूशन दिया गया है, प्लीज़ इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो है revamping the criminaljustice system to fit the bill. और जो लास्ट आर्टिकल डिस्कस किया जाएगा वो indianexpress में आया है, rapid melting of ice sheet in West Antarctica is now unavoidable, this is what it could mean. ठीक, तो ये आर्टिकल टोटल चार आर्टिकल डिस्कस करेंगे। अगर आपको कोई भी इशू है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है seeding clouds to clean the air. यह आर्टिकल indianexpress में आया है। जी एस वन ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है, पेंडिंग है, क्लाउड सीडिंग से क्वेश्चन नहीं आया है तो दोनों पर्सपेक्टिव से कवर करेंगे चीज़ें। एक मेंस का क्वेश्चन भी प्रिपेयर करेंगे। क्लाउड सीडिंग 2017 से न्यूज़ में है। 2017 में प्रोजेक्ट वर्षाधारी स्टार्ट किया गया था कर्नाटक में, उसके बाद से ये लगातार न्यूज़ में चल रहा है। और रिसेंटली दिल्ली एयर पॉल्यूशन को कम करने के लिए जो है आईआईटी कानपुर ने सजेशन दिया था कि वो क्लाउड सीडिंग कर सकते हैं अगर दिल्ली गवर्नमेंट सारा खर्चा उठाने के लिए तैयार है। दिल्ली गवर्नमेंट सरकार जो है तैयार हो भी गई थी, लेकिन भगवान ने जो है खुद ही जो है नेचुरल वे में पानी बरसा दिया है और दिल्ली में अभी पॉल्यूशन जो ए क्यू आई लेवल है काफ़ी कम हो चुका है। लेकिन हो सकता है कि आगे जब ए क्यू आई बढ़ जाए तो सरकार जो है क्लाउड सीडिंग करे। और ये जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको समझना कि क्लाउड सीडिंग करके किस तरीके से आर्टिफिशियल रेनफॉल की जा रही है और उससे किस तरीके से एयर पॉल्यूशन कम हो रहा है, ये दोनों एस्पेक्ट को समझने की ज़रूरत है। तो बेसिकली एक क्वेश्चन जो है हम प्रिपेयर करेंगे, explain cloud seeding along with its application and challenges. ये आप लोगों को यूपीएससी में 10 मार्क में पूछा जा सकता है, सिंपल क्वेश्चन है। क्या होता है क्लाउड सीडिंग और उसकी एप्लीकेशन और चैलेंजेस क्या हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि क्लाउड्स बनते कैसे हैं और रेनफॉल कैसे होती है। अगर थोड़ा बेसिक आइडिया है तो चीज़ें आराम से आपको बन जाएगी। बहुत ज़्यादा जो है सनलाइट के कारण कन्वेक्शन होता है। कन्वेक्शन होने के कारण क्या होता है, नीचे से इवेपोरेशन होता है। पहले इवेपोरेशन से हवाएँ ऊपर की तरफ बढ़ती है। ये जो गर्म हवाएँ हैं इसमें मॉइस्चर होल्ड किया जा सकता है, क्योंकि ये गर्म हवाएँ हैं, इसमें वाटर वेपर होल्ड किया जा सकता है। तो ये हवाएँ अपने साथ वाटर वेपर होल्ड करती हुई ऊपर जाती हैं, क्योंकि ये लाइट वेट होती हैं इसलिए ये ऊपर की तरफ बढ़ती है। अगर आपको पता हो, ठंडी हवाएँ कहीं ऊपर की तरफ नहीं बढ़ेंगी, वो वहीं स्थिर रहेगी, लेकिन अगर हल्की हवाएँ हैं तो वो ऊपर साइड बढ़ती हैं, है ना। आपने सिगरेट को देखा होगा जलते हुए, कभी देखा है कि उसके धुएँ को नीचे जाते हुए? ऐसा कभी हुआ है? नहीं होता। ठीक, तो उसी तरीके से ये जो गर्म हवा है ये ऊपर की तरफ बढ़ रही है, और ये हवाएँ जब ऊपर की तरफ बढ़ती है तो अपने साथ मॉइस्चर जो है लेके जाती है, वाटर वेपर अपने साथ लेकर जाती है। जैसे जैसे ये वाटर वेपर अपने साथ लेके जाती है, ये भारी होने लगती है, और फिर एक समय आता है कि ये हवाएँ जो है वाटर वेपर क्या करना बंद करती है, एक्सेप्ट करना बंद कर लेती है। मतलब ये बोलना चाहिए कि भूख लगी थी शुरुआत में जब नीचे पे थे, तब ये वाटर वेपर खाना चालू करती है, और एक समय आता है जब इनका पूरा पेट भर जाता है, इसे बोलते हैं सैचुरेशन लेवल। सैचुरेट हो जाते हैं बिल्कुल, अब तृप्ति मिल गई, अब हम बिल्कुल कुछ भी वाटर वेपर एक्सेप्ट नहीं कर सकते। इस समय पे ये क्लाउड फॉर्म करते हैं। किसके अराउंड क्लाउड फॉर्म करते हैं? न्यूक्लियाई के अराउंड। न्यूक्लियाई क्या हो सकता है? कुछ भी हो सकता है, सूट हो सकता है, स्मोक हो सकता है, एरोजॉल हो सकता है, कोई पार्टिकुलेट मैटर हो सकते हैं। इनके अराउंड क्या कर लेते हैं? क्लाउड फॉर्म कर लेते हैं। और फिर क्लाउड फॉर्म करने के बाद छोटे-छोटे ये जो ड्रॉपलेट्स होते हैं, है ना, ये ड्रॉपलेट बड़े-बड़े ड्रॉपलेट बन जाते हैं। और फिर अगर थोड़ा सा भी इन लोगों में, है ना, वाटर वेपर और एक्स्ट्रा आया तो ये जो थैली वाटर वेपर के अपने साथ भरे हुए हैं वो फट जाती है। और जब वाटर ड्रॉपलेट्स एकदम बड़े हो जाते हैं, है ना, ये थैली फट जाती है, तो यहाँ से रेनफॉल होना शुरू हो जाती है। समझ में आया क्या? तो इसमें अगर आप देख रहे हो तो क्या हो रहा है, न्यूक्लियर के अराउंड ये क्लाउड्स फॉर्मिंग हो रही है। ये आसान सा तरीका था क्लाउड्स बताने का कि क्लाउड्स कैसे फॉर्म होते हैं और दूसरा रेनफॉल किस तरीके से होती है। अब क्लाउड सीडिंग में क्या करते हैं हम? क्लाउड सीडिंग में बेसिकली हम आर्टिफिशियल रेनफॉल करवाते हैं, ठीक है, क्लाउड सीडिंग करके। अब समझते हैं क्लाउड सीडिंग एक्चुअल में होती क्या है। In a cloud, water vapor condenses around small particle to form droplets. This droplet collide and grow. As they get heavy and the clouds get saturated, it rains. ये मैं आपको समझा चुका हूँ किस तरीके से रेनफॉल होती है। बेसिकली वाटर वेपर जो है कंडेंस होते हैं स्मॉल पार्टिकल के अराउंड, और स्मॉल पार्टिकल के अराउंड जो है ये कंडेंस होके, ठीक है, धीरे धीरे बड़ी बड़ी ड्रॉपलेट बन जाते हैं। और जब ये सैचुरेटेड हो जाती है, बहुत बड़ी ड्रॉपलेट बन जाती है, अब इससे ज़्यादा नहीं ले सकती ये मॉइस्चर को, तो फिर ये थैली फट जाती है और नीचे रेनफॉल होने लगती है। Cloud seeding is the process by which cloud is injected with salt such as silver iodide and potassium iodide. ठीक है, तो सिल्वर आयोडाइड और पोटेशियम आयोडाइड को इंजेक्ट किया जाता है क्लाउड में। ये क्या है? सॉल्ट्स हैं। क्यों इंजेक्ट किया जा रहा है?
The salts are expected to provide additional nuclei around which more cloud droplets can form. तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, एरोप्लेन का यूज़ कर रहे हैं। इसमें हमने केमिकल स्प्रे किया कहाँ पर, जहाँ पर थोड़े बहुत क्लाउड्स हैं वहाँ पर। एकदम क्लीन एयर या क्लीन स्पेस में आप ये सारी चीज़ें नहीं कर सकते। जहाँ थोड़े बहुत क्लाउड्स हैं वहाँ पर आपने सिल्वर आयोडाइड और पोटेशियम आयोडाइड को यूज़ किया, इंजेक्ट कर दिया। ये बेसिकली क्या है, सॉल्ट्स हैं। इनका काम क्या है, ये एज ए न्यूक्लियाई बिहेव करेंगे। अगर ये न्यूक्लियाई बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो इसके अराउंड ये संभावना है कि क्लाउड्स फॉर्मेशन बहुत तेज़ी से हो, ड्रॉपलेट्स बहुत तेज़ी से बने, और ड्रॉपलेट्स अगर बनेंगे और उसमें सेचुरेशन बनेगा तो रेनफॉल होने की संभावनाएं बढ़ जाएगी। यही बेसिकली जो प्रोसेस होती है इसको क्लाउड सीडिंग कहा जाता है। ठीक है, the seeds provide additional nuclei for droplets. ये सीड्स क्या है, यही है पोटेशियम आयोडाइड और सिल्वर आयोडाइड सॉल्ट है। ठीक, इसी के कारण रेन होती है। Seeding accelerate the microphysical process in a cloud. You need sufficiently large droplet that can reach the surface of the earth and not evaporate on their way down. Next step, what is the need for process to work? सबसे पहले तो क्लाउड कवर होना चाहिए, कुछ ना कुछ क्लाउड वहाँ पर होना चाहिए। क्लीन एयर होगी तो पॉसिबल नहीं है कि ये जो है क्लाउड सीडिंग की जा सके। Cloud seeding can only happen if there is a sufficient number of cloud and there is a particular depth of this cloud. तो ये हमारा पहला चैलेंज हो जाएगा। ठीक, inside there needs to be a adequate number of cloud droplets. ठीक, ये सारी चीज़ें जब तक के नहीं होगी मिनिमम, तब तक के आप क्लाउड सीडिंग नहीं कर सकते और हो नहीं पॉसिबल है कि वो सक्सेसफुल भी हो। Cloud seeding is done to increase the radius of the cloud droplets so that they will grow bigger and because of gravity come down as rain, but with a clear sky you cannot do it. ठीक है, अगर स्काई क्लियर है तो आप जो है नहीं कर सकते क्लाउड सीडिंग। ठीक, तो ये दूसरा चैलेंज हो जाएगा हमारा कि क्लाउड सीडिंग के लिए सबसे पहले तो मिनिमम आपको क्या चाहिए, क्लाउड्स चाहिए। क्लाउड होना चाहिए, सफिशिएंट नंबर ऑफ क्लाउड, और उनकी एक पर्टिकुलर डेप्थ होना चाहिए। उसके बाद अगर क्लियर स्काई होता है तो आप जो है क्लाउड सीडिंग नहीं कर सकते, ये आपके चैलेंजेस हो जाएंगे। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में कैसे कर जा पाना पॉसिबल है, वहाँ पर क्लाउड्स कैसे हैं। विंटर में जनरली क्लाउड्स नहीं होते, है ना, खुला हुआ मौसम होता है, क्लियर स्काई होता है, लेकिन दिल्ली में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण बहुत ज़्यादा जो है क्लाउड्स बने हुए हैं और इसी कारण अभी रिसेंटली पानी भी आया है। This western disturbance are storm that originate above the Caspian और Mediterranean Sea and bring non monsoonal rain to north west India. ठीक है, तो ये अपने को पता है वेस्टर्नल डिस्टर्बेंस बेसिकली है क्या, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन।
ठीक है, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन, इसी को क्या बोलते हैं हम, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। अपने इंडिया में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस विंटर में जो है क्या करता है, पानी लेके आता है। किस साइड में, जो, अ, पंजाब एरिया है, हरियाणा एरिया है, दिल्ली है, वेस्टर्न यूपी है और हिमाचल साइड के जो एरिया है, और जो वीट है उसको पकने में भी ये मदद करता है। ठीक, तो इसी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस में जो क्लाउड्स आएंगे उसी में हम क्या कर सकते हैं, क्लाउड सीडिंग कर सकते हैं, जो आईआईटी कानपुर करने के लिए अभी सरकार को कह रहा है। Even if the clouds are there, you need to see what their height is and what their liquid water content is. ठीक है, तो ये सारी नेसेसरी कंडीशन हो जाती है। अब बात करते हैं कि to what extent it is successful. ठीक, मतलब किस हद तक ये है कि आपने सीडिंग कर दी तो पानी आएगा ही आएगा। तो 2017-18 में जो है, अ, अलग से एक्सपेरिमेंट किए गए थे जिसका नाम है कैपीएक्स सिक्स एक्सपेरिमेंट। बेसिकली कहाँ किया गया था, ड्रॉट प्रॉन सोलापुर इन महाराष्ट्र में 2018-19 मानसून सीजन में। उस समय ये एक्सपेरिमेंट में पॉइंट आउट किया गया था कि जो एनहांसमेंट है रेनफॉल में वो 18% लगभग लगभग हुआ था, but the picture emerge was complicated. Basically 18% ज़रूर जो है रेनफॉल बढ़ी थी, लेकिन जो पिक्चर है वो इतनी आसान नहीं है कि आपने बस डाला और सारा का सारा रेनफॉल होना शुरू हो गया। Cloud microphysics is more complicated than we think. When you need all clouds won't rain. Even without seeding clouds can rain. It is still very complex. ठीक है, तो आप सीड कर रहे हो, आपने मान लो दो चार क्लाउड में सीड किया, वहाँ से पानी नहीं आया और उसके बाजू वाले क्लाउड से पानी गिर गया नेचुरली, तो आप नहीं कह सकते कि ये जो माइक्रोफिजिक्स है क्लाउड की वो इतनी आसान नहीं है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। IIT Kanpur attempted it on campus in the pre-monsoon month of April and May in 2018 and reported rain in 5 out of 6 trial. तो 6 में से 5 बार जो है पानी गिरा जब आईआईटी कानपुर ने जो है 2018 में क्लाउड सीडिंग ट्राई की थी। ठीक है, तो ये बेसिकली आपका क्या हो जाएगा, कुछ डेटा हो जाएगा कि कितने हद तक के सफल है, हालांकि कॉम्प्लिकेटेड ज़रूर है। इसके अलावा चैलेंजेस और क्या होंगे, इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, it might change climate pattern on planet. ठीक है, अगर आप जो है कभी भी पानी बरसा रहे हैं तो हमारा जो पैटर्न है कि समर आएगी, फिर मानसून आएगा और उसके बाद फिर विंटर आएगा, तो ये बदल सकता है, क्लाइमेटिक पैटर्न ही बदल सकता है या आर्टिफिशियल रेनफॉल से, तो ये एक चैलेंज है। Third, chemical used in seeding might potentially harmful for environment, planet, plants and animals, तो ये वाला थर्ड चैलेंज हो जाएगा। तो ये बेसिकली कुछ चैलेंजेस हैं और जो हमने ऊपर यहाँ देखे थे करने में क्या-क्या चैलेंजेस हैं, वो क्लाउड वाले चैलेंजेस आप टोटल 4-5 चैलेंजेस लिख सकते हैं। एप्लीकेशन की बात करेंगे तो मान लो सूखा पड़ गया, ड्रॉट आ गया, तो एग्रीकल्चर को बढ़ाने के लिए, है ना, एग्रीकल्चर में जो रेन चाहिए उसके लिए, प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए आप यूज़ कर सकते हो क्लाउड सीडिंग का, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है, प्रोजेक्ट वर्षाधारी इन कर्नाटका 2017, ये किया जा चुका है। 2017 में काफ़ी ड्रॉट पड़ा था कर्नाटक में, उस समय क्लाउड सीडिंग करी गई थी। नेक्स्ट है पावर जनरेशन के लिए augmentation of hydro power plant, ठीक है। पावर जनरेशन बेसिकली करने के लिए भी क्या किया जाता है, समर में मान लो बहुत ज़्यादा सूखा पड़ गया तो आर्टिफिशियल सीडिंग कर दी, उससे पावर प्लांट जो है क्या, अगर मिनिमम पानी आते रहेगा, बहते रहेगा तो पावर प्लांट चलते रहेंगे। थर्ड है हमारा पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन कंट्रोल करने के लिए, इसे अलग से डिस्कस करेंगे। फॉग डिस्पर्सल, इसे भी अलग से डिस्कस करेंगे। वाटर पॉल्यूशन कंट्रोल करने के लिए भी जो है इसे किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है, मान लो कि समर में अगर हम पूरा पानी जो है सूख जाता है और जो पानी बह रहा है उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वाटर पॉल्यूटेंट्स हैं, है ना, पॉल्यूटेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, तो थोड़ा बहुत पानी की वर्षा करवा दो तो जो पॉल्यूटेंट का कंसंट्रेशन है वेस्ट वाटर का वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो बेसिकली वाटर पॉल्यूशन कंट्रोल करने के लिए भी किया जाता है। टूरिज़्म को भी, टूरिज़्म में भी इसकी एप्लीकेशन है, अगर बहुत ज़्यादा ड्राई एरिया है तो उसे मोर हॉस्पिटेबल बनाया जा सकता है वहाँ पर कृत्रिम वर्षा करवा करके, ठीक। अब एयर पॉल्यूशन किस तरीके से कम करता है, अरे बहुत सिंपल है, ये कई बार अपन पढ़ चुके हैं। जनरली एयर पॉल्यूशन होता क्यों है ठंड के समय में, अगर ये पता है तो ईजी है। क्या होता है कि ठंड में फॉग वॉग होता है बहुत ज़्यादा, हवाएं नहीं चलती है, ड्राई विंड्स होती हैं, स्टिल विंड्स होती हैं, और नीचे क्या ठंडा एरिया है, ये वाला एरिया पूरा ठंडा होता है, यहाँ से जो भी गाड़ी गई उसने बहुत सारा धूल उड़ाई। अब जो गाड़ी धूल उड़ा रही है, पर्टिकुलेट मैटर, सस्पेंडेड पर्टिकुलेट बोलते हैं, एस पी एम, ये सस्पेंडेड पर्टिकुलेट मैटर यहाँ पर पूरा फॉग में फंस जाता है। जब फॉग में ये सारी चीज़ें हो जाती तो इसे बोलते हैं स्मॉग, ठीक। स्मॉग में क्या होता है, अब यहाँ पर आप ट्रैवल कर रहे हो, आपके मुंह में यही सारा पर्टिकुलेट मैटर आ जाता है, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या करता है, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स ख़राब कर देता है, पुअर और सीवियर कर देता है। दिल्ली की जो हालत है 400 से 500 के आसपास है। इसका रीज़न यही है कि ये जो, जो पार्टिकुलेट मैटर है ये बहुत ज़्यादा जो है बढ़ गए हैं, स्पेशली पी एम 2.5 और पी एम टेन, ठीक। तो ये बहुत ज़्यादा हो गया है और इसके कारण क्या हो रहा है, पॉल्यूशन बढ़ रहा है। अब क्या होगा, जैसी हवा आ रही है या पानी आ रहा है, पानी आएगा तो ये जितने भी धूली कण हैं वो नीचे क्या हो जाएंगे, सेटल हो जाएंगे, सिंपल सी बात है। दूसरा साथ में हवा चलेगी तो जितने धूली कण हैं ये यहाँ से चले जाएंगे, तो सारा का सारा जो छोटे-छोटे कण हैं वो या तो बह जाएंगे या तो वो सेटल हो जाएंगे। उससे बेसिकली जो हवाएं हैं उसकी क्वालिटी इम्प्रूव हो जाएगी। लेकिन बहुत सारी व्हीकल से होने वाला पॉल्यूशन मतलब S O X, N O X, ground ozone, ये सब कुछ भी नहीं होता है अगर शॉर्ट टर्म रेनफॉल है तो दो चार दिन की, ठीक है। ये सारी चीज़ें नहीं धुलती, ये अभी भी आपको झेलना पड़ेगा। बस पीएम वाला जो है वो कंपोनेंट कम हो जाएगा, ये वाला अभी भी रहेगा। अगर लगातार रेनफॉल हो रही है हफ्ते भर, दस दिन, पंद्रह दिन, तब हो सकता है ये जो पॉल्यूटेंट हैं ये भी धुल जाएं, ये भी हवा के साथ बह जाएं। अदरवाइज़ ये सारी चीज़ें अभी भी दिल्ली वालों को झेलनी पड़ेगी। इसलिए ए क्यू आई इम्प्रूव ज़रूर हुआ है, लेकिन इतना नहीं हो गया है कि मतलब एकदम ही मज़ा आ रहा है, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें क्या हैं, हमारे एयर पॉल्यूशन कम करने के तरीके हैं। और फॉग डिस्पर्सल भी इसी तरीके से होता ही है ना, यही फॉग डिस-, डिस्पर्सन नहीं होता है इसलिए तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेंट जमा हो जाते हैं। अगर डिस्पर्स हो जाए, हवा बह, हवा से चीज़ें इधर उधर हो जाए, पॉल्यूटेंट्स इधर मूव कर जाएँ, तो फिर पॉल्यूशन ही क्यों रहेगा। तो ये बेसिकली हमारा पूरा क्वेश्चन था। होपफुली ये आपको चीज़ें समझ में आ गई, क्लाउड सीडिंग समझ में आ गई, एप्लीकेशन पे बात कर ली, चैलेंजेस पे बात कर ली, ठीक। नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा the rise of the matter. ये आर्टिकल indianexpress में आया है। G S one, G S three के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बेसिकली एयर पॉल्यूशन के ऊपर आया है। स्टबल बर्निंग को कैसे कम किया जाए उसके इन्होंने पांच सॉल्यूशन दिए हैं, पाँच पॉइंट्स में सॉल्यूशन दिए हैं। पांचों पॉइंट्स आपको नोट डाउन करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको यूपीएससी में हमेशा सॉल्यूशंस पूछे जाते हैं, आपके ओपिनियंस पूछे जाते हैं, वो आपके नहीं होना चाहिए, वो अशोक गुलाटी जी के होना चाहिए जो कि इकोनॉमिस्ट हैं, और इनके सॉल्यूशन अगर आप लिखोगे तो ज़्यादा नंबर आपको मिलेंगे। इसलिए ये आर्टिकल बस ले रहा हूँ। ऑलरेडी हम इसमें कई बार डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन जो पांच पॉइंट दिए हुए हैं वो इंपॉर्टेंट है, उसको आप जो है लिख सकते हैं। तो बेसिकली अगर हमें एयर पॉल्यूशन कम करना है दिल्ली में तो क्या करना पड़ेगा, स्टबल बर्निंग को कम करना पड़ेगा। क्यों कम करना पड़ेगा, जो रीसेंट डेटा आया है सात नवंबर का, उसमें बता रहे हैं कि biomass burning, mainly stubble burning thirty seven point eight five percent जो है पॉल्यूशन कंट्रीब्यूट कर रहा है, ऑलमोस्ट वन थर्ड। जो ट्रांसपोर्ट है दिल्ली का वो केवल बारह परसेंट है। दिल्ली में जो कंस्ट्रक्शन और डस्ट है वो केवल तीन परसेंट है। तो क्लियरली अगर सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एयर पॉल्यूशन कम करने के लिए तो वो क्या है, स्टबल बर्निंग को कम करना। और स्पेशली पंजाब में, यूपी और हरियाणा में स्टबल बर्निंग काफ़ी कम हो गई, लेकिन पंजाब में अभी भी जो है स्टबल बर्निंग कम नहीं हो रही है। तो इसके कुछ रीजंस हैं और इश्यूज़ हैं स्टबल बर्निंग के, वो समझ लेते हैं। पैडी कल्टीवेशन के कारण क्या होता है, जब वीट लगाना रहेगा रबी में तो बहुत कम टाइम बचता है इन दोनों के बीच में, तो जो क्रॉप रेसिड्यूज़ होते हैं उसको फार्मर क्या करते हैं, बहुत कम गैप होता है तो जला देते हैं, और वो जला देते हैं तो उसी के कारण ये सारा पॉल्यूशन हो रहा है। नेक्स्ट है एपीसीडर टेक्नोलॉजी। ये सरकार द्वारा लॉन्च की गई थी।
और इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होने के कारण जो है इसे फार्मर यूज़ नहीं कर रहे हैं। बेसिकली ये टेक्नोलॉजी क्या थी, इसमें आसानी से जो है वीट सोइंग हो जाती थी और जो क्रॉप रेसिड्यू है वो भी रिमूव हो जाते थे और टीलिंग भी ज़्यादा नहीं करनी पड़ती थी। ये मशीन बहुत ही जो है कारगर थी और इसमें जो है स्टबल बर्निंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती अगर इसे इस, इसका इस्तेमाल किया जाता। लेकिन चूँकि ये बहुत कॉस्टली है, सरकार द्वारा इसमें सब्सिडी भी प्रोवाइड नहीं की गई है। इवन फ्री में ये देना चाहिए, रेंट, रेंट में ये देना चाहिए और रेंट भी सरकार को भरना चाहिए अगर स्टबल बर्निंग को कम करना है तो। हालांकि इसकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए किसान जो है इसे अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। तो जो बड़े किसान हैं वो तो कर सकते हैं, लेकिन छोटे किसान अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, जिसके कारण स्टबल बर्निंग बहुत ज़्यादा हो रही है। तो एक रीज़न हो गया। गवर्नमेंट पॉलिसी सबसे बड़ा रीज़न है। क्यों? क्योंकि पैडी तो पहली बात होना ही नहीं चाहिए पंजाब में, वहाँ पानी की बहुत ज़्यादा कमी है और पैडी में पानी बहुत ज़्यादा लगता है। लेकिन फार्मर को क्या चाहिए? एश्योरेंस। उसने उगा लिया पैडी तो कौन खरीदेगा? खरीदेगा सरकार खरीदेगी, क्योंकि एमएसपी सरकार तय करती है और it's a open ended procurement. Open ended procurement के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। ओपन एंड का मतलब ये होता है कि अगर तुमने पैडी उगा ली और सरकार को कहा कि खरीदो तो सरकार को खरीदना पड़ेगा। अगर दूसरी क्रॉप्स होती तो जब तक कि एमएसपी से कम मार्केट वैल्यू नहीं होती तब तक सरकार नहीं खरीदती है। लेकिन यहाँ पर ऐसा है कि अगर सरकार फार्मर ने पैडी उगाई तो एमएसपी पे सरकार को लेना ही पड़ेगा। वीट और पैडी ये दो ऐसे क्रॉप्स है जो ओपन एंडेड प्रोक्योरमेंट के अंदर आता है और इसी कारण इसका जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि फार्मर को एश्योरेंस रहता है कि सरकार तो खरीदेगी, कोई खरीदे ना खरीदे। दूसरा रीज़न क्या है? सब्सिडी बाय स्टेट गवर्नमेंट। लगभग तीस हज़ार पर हेक्टेयर सब्सिडी दे रही है पंजाब सरकार। अगर ओवरऑल सब्सिडी देखें केंद्र और पंजाब मिला के तो ये कितना रुपए है? One third of profit of paddy. लगभग वन थर्ड जो है सरकार जो है क्या दे रही है? सब्सिडी दे रही है ताकि किसानों का प्रॉफिट बढ़ सके। कैसे दे रही है? फ्री इलेक्ट्रिसिटी दे रही है, यूरिया दे रही है, फर्टिलाइज़र सब्सिडी दे रही है, ये सारी चीज़ें दे रही है। अब जब फ्री इलेक्ट्रिसिटी देगी तो ट्यूबवेल का खूब यूज़ करेंगे और जितना पानी पैडी को चाहिए सब निकाला जाएगा, और अगर जितना पानी, पानी चाहिए वो निकाल के ग्राउंड वाटर खाली करेंगे तो ग्राउंड वाटर डिप्लीशन भी होगा। तो ग्राउंड वाटर की भी जो हालत है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। वाटर टेबल बहुत लो पहुंच चुका है। बहुत सारे रीजन में पंजाब के एक्वाफायर लेवल बहुत ज़्यादा नीचे हो चुका है। तो बेसिकली एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन बहुत तेज़ी से हो रहा है पंजाब में, आने वाले समय में बहुत इश्यूज़ आने वाले हैं। तो ये पैडी के जो कल्टीवेशन है उसको कम करने की ज़रूरत है। अभी सारे अपन पढ़ेंगे सॉल्यूशंस, ठीक। इसके कारण क्या क्या हो रहा है? एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन होता है, ग्राउंड वाटर डिप्लीशन हो रहा है, एयर पॉल्यूशन हो रहा है और ग्रीन हाउस गैस एमिशन हो रहा है। पैडी लगाने से बहुत ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस एमिशन भी होता है, ठीक है। राइस जब भी आप कल्टीवेट करते हो तो बहुत सारा सी एच फोर रिलीज़ होता है, ठीक है, और इसी के कारण ये ग्रीन हाउस गैस है, तो ये एमिशन भी बढ़ रहा है। एग्रीकल्चर के कारण अठारह percent green house gas emission होता है टोटल, अगर ये आपको पता हो तो, ठीक। ये बेसिकली इसके रिजल्ट्स हैं। अब सॉल्यूशन की बात कर लेते हैं। पांच सॉल्यूशन की बात की गई है गुलाटी जी द्वारा। पहला, पच्चीस हज़ार पर हेक्टेयर टू फार्मर्स Switching from paddy to pulses, oil seed and millet और इवन मेज। ठीक है, तो सरकार को सबसे पहले तो सब्सिडी देने की ज़रूरत है। कितनी सब्सिडी? पच्चीस हज़ार पर प्रति हेक्टेयर। किसको? फार्मर्स को। किसके लिए? अगर वो पैडी छोड़ करके बाकी चीज़ें लगाता है, जैसे कि पल्सेस हो गया, ऑयल सीड्स हो गया, मिलेट हो गया और इवन मेज, इन सारी चीज़ों में जो पानी की मात्रा है वो बहुत कम लगती है, इसलिए ये सारी चीज़ों को क्या करने की ज़रूरत है, प्रमोट करने की ज़रूरत है। तो डाइवर्सिफिकेशन करवाने की ज़रूरत है और इसके लिए सरकार को सब्सिडी देना पड़ेगा इक्विवेलेंट। अगर उतनी सब्सिडी दे रही है जितनी वो पैडी में दे रहे थे तो सरकार को एक्स्ट्रा भार भी नहीं आएगा। किसान पैडी की जगह ये उगा रहा है तो उसको भी उतनी सब्सिडी में देनी पड़ रही तो एक्स्ट्रा भार भी नहीं आएगा। तो ये क्रॉप न्यूट्रल इंसेंटिव है, क्रॉप न्यूट्रल इंसेंटिव, ठीक, सरकार के ऊपर एक्स्ट्रा भार नहीं आएगा। सेकंड क्या है, Incentivise the private sector to up the ethanol plant based on maize. तो बेसिकली अगर आप मेज़ उगा रहे हैं यहाँ पर तो उसकी खपत के लिए आप इथेनॉल प्लांट बना लो। इथेनॉल प्लांट में क्या होगा, हम क्या करेंगे, इथेनॉल प्रोडक्शन करेंगे। इथेनॉल को क्या किया जाता है, ब्लेंड किया जाता है पेट्रोल से। पेट्रोल से जब ब्लेंड करोगे तो बेसिकली क्या होगा, एयर पॉल्यूशन कम होगा, ठीक है, हमारा जो क्रूड ऑयल इंपोर्ट है वो भी कम होगा। तो हमें पता है इथेनॉल ब्लेंडिंग प्लान 2003 में लाया गया था और अभी 20% जो है ब्लेंडिंग का बाय 2025 टारगेट किया जा रहा है। तो हमें क्या करना है, प्राइवेट सेक्टर को इंसेंटिवाइज करना है, स्पेशली उस रीजन में जहाँ वाटर टेबल बहुत ज़्यादा कम हो गया है। उस जगह पे अगर मेज़ उगाया जाए और उसको डायरेक्टली किसान यहाँ बेच दे इनको, तो क्या होगा, जो साइकिल है वो चलना शुरू हो जाएगी, ईजिली डिमांड और सप्लाई जो है शुरू हो जाएगी। एक खरीदने वाला भी वहीं और सप्लाई करने वाला भी वहीं, तो दोनों किसान को भी फ़ायदा होगा और प्राइवेट सेक्टर को भी फ़ायदा होगा और एज अ ओवरऑल नेचर को बेनिफिट होगा। नेक्स्ट क्या है, ताकि इससे व्हीकुलर ट्रैफिक जो है पॉल्यूशन है वो भी कम होगा इथेनॉल ब्लेंडिंग से, ठीक। नेक्स्ट है, state agency should reduce paddy procurement from those farmer burning stubble. Third क्या किया जा सकता है कि जो हमारी स्टेट एजेंसी है, जो भी स्टबल बर्निंग कर रहे हैं उनसे ख़रीदना ही बंद कर दो। किस पे, एमएसपी पे। अगर उनसे ख़रीदना बंद कर दोगे तो वो अपने आप जो है स्टबल बर्निंग करना भी बंद कर देंगे। हालांकि ये थोड़ा टफ होगा जो छोटे किसान हैं उनके ऊपर, लेकिन ये करने की ज़रूरत है क्योंकि हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है अकॉर्डिंग टू राइटर, ठीक, मेरा नहीं है पर्सनल व्यू, राइटर का है, ठीक है। तो एटलीस्ट उस जगह पे जहाँ स्टबल बर्निंग बहुत ज़्यादा जलाई जा रही है और वाटर टेबल बहुत ज़्यादा डिप्लीट हो गया है, वहाँ से राइस प्रोक्योरमेंट ऑफ पैडी को पूरी तरीके से बंद करने की ज़रूरत है। F C I should make it clear that they will not pay more than three percent on top of M S P for any mandi fee and commission for the arhitas. Arhitas basically क्या है, ये जो मिडिल मैन होते हैं ना, ये अरिताज हैं और यहाँ पंजाब में ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
ठीक है, ये लॉबी इसलिए इन लोग जो है जब तीन प्राइवेट सेक्टर जो बिल लेके आए थे जिसमें प्राइवेट सेक्टर की एंट्री हो रही थी प्राइवेट मंडी की, उसके अगेंस्ट में ये अरहिताज ही थे जो सबसे ज़्यादा थे। ठीक है, और इन्हीं अरिताज के कारण जो है वो तीन बिल रिपील किया गया है, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा कमीशन, जो मिडिल मैन का बहुत बड़ा रोल है पंजाब, स्पेशली पंजाब वाले एरिया में, तो इनकी जो फीस है उसको तीन परसेंट से ज़्यादा नहीं देना चाहिए और पूरे अक्रॉस स्टेट में यूनिफॉर्म सिस्टम लाने की ज़रूरत है। और आखिरी है हमारे प्राइम मिनिस्टर है, उनको साथ में जितने भी चीफ मिनिस्टर है दिल्ली और उसके आसपास के एरिया में साथ में बैठो और एक बढ़िया सा पैकेज जो है सरकार को लॉन्च करना चाहिए towards more nutritious crop millets, oil seed and pulses by assigning by assuring a procurement of this as M S P. तो केंद्र सरकार जो है एम एस पी तय करती है, तो केंद्र सरकार जो है जो न्यूट्रिशियस क्रॉप है जिसमें कम पानी लगता है वो सारी क्रॉप को क्या करने की ज़रूरत है, उसमें एश्योरेंस देने की ज़रूरत है कि इसमें ओपन एंडेड प्रोक्योरमेंट होगा। आप ओपन एंडेड प्रोक्योरमेंट किसी भी क्रॉप के लिए अनाउंस तो करो रातों रात और उसमें थोड़ा सा एमएसपी बढ़ा दो पैडी से, तुरंत जो है स्विच कर जाएँगे, पैडी छोड़कर लोग उसी क्रॉप को प्रोड्यूस करेंगे। We are short of all this crops that are more nutritious and more nature friendly. One, our reliance on rice and wheat in the public distribution system is excessive, causing diabetes and harming the environment. Of more than 5 lakh, uh, fair price shops, at least 10%, 50,000 can be made nutrition hub where these nutrition crops will also be supplied along with wheat and rice. The consumer should be given a choice whether they want rice or wheat or other crop costing the same money through food vouchers. This will create a more diversified market, save water, minimize greenhouse gas emission from the crop sector and reduce pollution in Delhi coming from stubble burning. लेकिन जो पॉल्यूशन है वो स्टबल बर्निंग से केवल कम होने का ये सॉल्यूशन है। बाकी चीज़ें जैसे कि फ्यूल के कारण जो ट्रांसपोर्ट है, है ना, उसमें ईवी में आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा और रिन्यूएबल एनर्जी में कन्वर्ट धीरे धीरे होना पड़ेगा, जो एनर्जी सोर्सेज है हमारे उसमें, तो उससे जो है पॉल्यूशन कम होगा, वो डिफरेंट मैटर है। स्टबल बर्निंग के लिए ये लास्ट लाइन इन्होंने क्या कही है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको नोट डाउन कर सकते हो, अपने इनोवेटिव सॉल्यूशन में आपके ये आंसर में आ सकता है मेंस में। टोटल पाँच लाख अगर राशन की दुकानें हैं उसमें से कम से कम दस परसेंट, पचास हज़ार राशन की दुकानों को न्यूट्रिशन हब बनाने की ज़रूरत है, जहाँ पर राइस और वीट के अलावा बहुत सारे जैसे कि हमारे मिलेट्स हो गए, मेज़ हो गया, पल्सेस हो गई, ये सारी चीज़ें भी देने की ज़रूरत है। और लोगों को ऑप्शन देना चाहिए वाउचर के थ्रू कि सबकी कॉस्ट सेम है, तुमको क्या चाहिए, वीट चाहिए, राइस चाहिए, मिलेट चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अगर आप लेते हो तो आपका जो खाना है वो और न्यूट्रिशियस हो जाएगा। शुरुआत में ये दस परसेंट में करना चाहिए और जैसे जैसे है ना अगर ये सक्सेसफुल होता है तो आगे इसे बढ़ाना चाहिए, क्योंकि इसके क्या बेनिफिट होंगे। सबसे पहले तो लोगों को डायबिटीज़ बहुत हो रही है, मिलेट खाएंगे डायबिटीज़ नहीं होगी, ठीक है, वीट और राइस खाने से ये सारी प्रॉब्लम्स हो रही है। दूसरा, पानी बचेगा, पैडी में पानी बहुत लगता है। तीसरा, ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम होगा, पैडी से ग्रीन हाउस गैस एमिशन बहुत होता है, सी एच फोर रिलीज़ होता है, मैंने आपको अभी बताया है, और पॉल्यूशन भी कम होगा। तो ये सारी चीज़ें बेनिफिट्स होंगे, इसको प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए। होपफुली ये आर्टिकल आपको समझ में आ गया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, सॉल्यूशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ नोट डाउन करिएगा इसको। मैं अपना pdf डालूंगा Telegram में, आप उसमें जो है इसको देख सकते हैं और लिख सकते हैं अपने नोट्स में। नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा revamping the criminaljustice system to fit the bill. यह आर्टिकल thehindu में आया है और जी एस टू गवर्नेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी हम कई बार पढ़ चुके हैं criminaljustice system को रिफॉर्म करने के लिए जो तीन बिल लाए गए हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, इसमें कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं, इसे भी कवर करेंगे। अच्छा आर्टिकल है, अच्छे से समझेंगे। जी एस टू मेंस के पर्सपेक्टिव से बस इंपॉर्टेंट है। शुरुआत करते हैं, थोड़ा सा बैकग्राउंड समझते हैं। सरकार द्वारा तीन नए बिल पेश किए गए हैं to replace the I P C, C R P C and I E A act. ठीक, कौन-कौन से तीन बिल सरकार द्वारा पेश किए गए हैं? Bharatiya Nyaya Sanhita bill will replace the I P C, the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita bill will replace the C R P C and the Bharatiya Sakshya bill will replace the I E A. ठीक, तो ये तीनों बिल सरकार ने पेश की थी और उसके बाद ये पार्लियामेंट्री कमेटी को भेजा गया था। पार्लियामेंट्री कमेटी अब रिकमेंडेशन देगी। रिकमेंडेशन देने के बाद विंटर में सरकार जो है कोशिश करने, कोशिश कर रही है इन बिल को पास करके एक्ट बनाने की। बेसिकली सरकार जो है criminaljustice system को रिफॉर्म करना चाहती है। हालांकि अगर हम देखें तो कुछ ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं है। ठीक है, जो एक्ट है उसमें थोड़ा बहुत चेंज किया गया है आईपीसी में और सिर्फ नाम बदला गया है। कुछ चीज़ें जो एक्स्ट्रा की गई हैं जो इम्पॉर्टेंट है उस पे, उस पे भी बात करेंगे, लेकिन बहुत ऐसा एकदम चेंज नहीं किया गया है कि एकदम ही यहाँ criminaljustice system India का बदल गया हो। ठीक, थोड़े बहुत चेंजेस हैं, उसके बिना भी काम चल रहा था और आगे भी काम चलेगा, है ना। ये चीज़ ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बहुत बड़ा रिफॉर्म हो, है ना, वाटर शेड मोमेंट हो criminaljustice system में, ऐसा बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन अभी ड्राफ्ट आएगा, है ना, तो रिकमेंडेशन होने के बाद जब वापस लॉ आएगा तब फिर और देखेंगे और समझेंगे कि क्या उसमें चीज़ें हैं। शुरू करते हैं मॉडर्नाइजिंग द लॉ। इसमें ऑथर द्वारा कहा जा रहा है कि सात ऐसे इश्यूज़ हैं जो कि इम्पॉर्टेंट है for modernising the new law, है ना। तो जूरिस्प्रूडेंस को मॉडर्नाइज करने के लिए जो criminaljustice system है उसको प्रेजेंट की सोशियो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक रियलिटी रिफ्लेक्ट करवाने के लिए जो चेंजेस करने की ज़रूरत है, जो मॉडर्निज्म करने की ज़रूरत है, उसमें सात ऐसे इश्यूज़ हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। वन बाय वन सातों इश्यूज़ पे बात करेंगे। पहला क्या इशू है? Whether this bill exclude the civil law. मतलब क्या कह रहा है कि जो बिल्स लाए हैं, सीआरपीसी लाए हैं, वो क्रिमिनल प्रोसीजर है, इसमें जो सिविल लॉ है वो नहीं होना चाहिए। सीआरपीसी में सिविल लॉ के भी कई सारी धाराएं थी। फॉर एग्जांपल कौन सी धारा थी जिसमें कहा गया था कि CrPC include provision for maintenance of wife and children after divorce. अगर डिवोर्स हो जाता है तो कितना मेंटेनेंस होना चाहिए या मेंटेनेंस होना चाहिए, वो वाला सेक्शन वाइफ और चिल्ड्रन के मेंटेनेंस वाला सेक्शन सीआरपीसी में है। ये पूरा का पूरा जो सेक्शन है बेसिकली किसमें होना चाहिए, सिविल लॉज में। तो सिविल लॉ और क्रिमिनल लॉ दोनों में क्या होना चाहिए, डिफरेंस होना चाहिए। सिविल लॉ होता क्या है और क्रिमिनल लॉ होता क्या है? बेसिकली जो क्रिमिनल लॉ होता है वो डील करता है वो सारे ऑफेंसेस से जो सोसाइटी के अगेंस्ट हो या फिर पूरा के पूरे स्टेट के अगेंस्ट हो। और जो सिविल लॉ होता है वो बेसिकली इंसान का जो लॉस है, है ना, अगेंस्ट द पर्सन। मान लीजिए किसी ने क्या किया, कोई प्रॉपर्टी हड़प ली या फिर आपका किसी के साथ रिलेशन ख़राब हो गया, डाइवोर्स हो गया, ये सारे सिविल लॉज में आ जाते हैं। ठीक, जो पर्सन के अगेंस्ट में होता है जनरली वो सिविल लॉज होते हैं, जो स्टेट के अगेंस्ट ऑफेंस होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, क्रिमिनल लॉज होते हैं। क्रिमिनल लॉज के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है सज़ा होती है, सिविल लॉज के लिए छोटी मोटी सज़ा होती है ज़्यादा, है ना, फ़ाइन दे दो, पैसे दे दो, उससे भी काम हो जाता है। It also allows the compounding of some offences by the affected person, which means the accused person is acquitted. ठीक है, सीआरपीसी में कंपाउंडिंग भी अलाउ की गई है जो पुरानी सीआरपीसी थी, है ना, ये भी नहीं होना चाहिए। कंपाउंडिंग का क्या मतलब होता है, कंप-, अगर ऑफेंस कंपाउंडेबल है, ऐसा लिखा है कि offence is compoundable, that means कि जो पर्सन है जिसको अफेक्ट हुआ है वो क्या कर सकता है, इसे माफ़ कर सकता है ना, पैसे वैसे लेके सेटलमेंट कर लेते हैं लोग बाहर। तो कुछ जो ऑफेंस हैं वो कंपाउंडेबल जो होते हैं उसमें बाहर सेटलमेंट हो सकता है, जो नॉन कंपाउंडेबल होंगे उसमें किसी तरह का सेटलमेंट नहीं होगा, प्रॉपर ट्रायल होते हैं। जब तक के ट्रायल नहीं होंगे तब तक के किसी को निर्दोष नहीं कहा जा सकता। ठीक है, तो ये बेसिकली क्या कह रहा है कि सीआरपीसी में ऐसे कई सारे कंपाउंडेबल ऑफेंसेस भी इंक्लूड किए गए हैं जो कि आने वाले जो रिफॉर्म्स हो रहे हैं उसमें नहीं होना चाहिए। कंपाउंडेबल ऑफेंसेस जो हैं वो सिर्फ सिविल कोड में होना चाहिए, सीआरपीसी में नहीं होना चाहिए, क्रिमिनल लॉज में नहीं होना चाहिए, जो हम नए बिल पेश कर रहे हैं। ठीक, the question is whether such matter should be dealt under the civil code, the new bill retain this provisions. ठीक है, तो जो नए बिल हैं वो अभी भी सीआरपीसी में, जो नए बिल लेके आए जा रहे हैं, रिप्लेस किए जा रहे हैं, वही सीआरपीसी वाले जो प्रोविजंस है उसे रिटेन कर रहे हैं, जबकि इन्हें सिविल कोड में होना चाहिए। ठीक है, तो जो रिफॉर्म कर रहे हैं, मैंने कहा कि ज़्यादा चेंजेस नहीं किए हैं और उसी को यहाँ पर दिखाया जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, whether this will create a reformative system और रेदर देन पनिटिव सिस्टम। ठीक है, तो बेसिकली अगर आपको पता हो, justice lost its relevance When it becomes retributive, जब प्रतिशोध बन जाता है तो जस्टिस जस्टिस नहीं होती है। ठीक है, आप किसी भी प्रतिशोध की भावना से जस्टिस नहीं ले सकते। जस्टिस पे जनरली कंपैशन जो है कंपोनेंट छुपा होता है, काइंडनेस कंपोनेंट छुपा होता है। तो हमारा जो सिस्टम है criminaljustice सिस्टम, उसे हम रिफॉर्मेटिव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जब लोगों को सज़ा हो तो उनके अंदर गिल्ट होना चाहिए, है ना। इस तरीके से आप, अ, जो है लोगों को सज़ाएँ दो कि वो अपने आप, अपने आप को बदल सके, रिफॉर्म कर सके, जो उनने गलती की है उसे सुधारने का मौका दिया है। जस्ट, जस्ट ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुमने गलती की तुम्हें फांसी पे चढ़ा दो, पनिशमेंट सिस्टम नहीं होना चाहिए। तो क्या ये जो नए बिल लाए जा रहे हैं ये रिफॉर्मेटिव सिस्टम क्रिएट कर पा रहे हैं पनिटिव सिस्टम की जगह? There is a move towards this by making community service as a form of punishment. ठीक है, तो कम्युनिटी सर्विस जो कि यूएस वगैरह आपने बहुत सुना होगा, जो नए बच्चे होते हैं उनको अगर गलतियां करते हैं, जो यंग होते हैं उनको कम्युनिटी सर्विस में डाल दिया जाता है, चलो इनकी सेवाएं करो, एनजीओ में रह के काम करो, चलो हज़ार पौधे लगाना है तुम्हें, इस तरीके की चीज़ें करवाई जाती है as a form of punishment. However, several, several minor offences such as keeping an unauthorized lottery office, which carries a maximum penalty of 6 month imprisonment, are not, uh, compoundable, which means they will go through the process of trial and conviction. लेकिन अभी भी ऐसे छोटे-छोटे पीटी-पीटी ऑफेंसेस हैं जो कि नॉन कंपाउंडेबल कैटेगरी में लाए गए हैं, जैसे कि लॉटरी रख लेना। ठीक है, लॉटरी रखने के छः महीने की सज़ा है। अब ये छोटी-छोटी चीज़ों को भी अगर आप नॉन कंपाउंडेबल में रखते हैं, इसका मतलब पूरा ट्रायल होगा, पूरा कन्विक्शन होगा, और इंडिया में छः महीने की सज़ा के लिए ट्रायल छः साल भी चल सकता है। तो ये जो है अपने आप में ही एक सज़ा है, ठीक है, ट्रायल होना। तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ है इसको भी बदलने की ज़रूरत थी नए रिफॉर्म बिल में। जो पीटी ऑफेंसेस हैं उसको नॉन कंपाउंडेबल से कंपाउंडेबल में डालने की ज़रूरत थी। ठीक, थर्ड क्या है, whether the maintenance of public order and the process of criminal prosecution should be in the same law. ठीक है, तो जो पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करना है प्लस जो क्रिमिनल प्रोसीजर है वो एक ही लॉ में होना चाहिए, क्योंकि 144 जो सेक्शन था सीआरपीसी का, जिसमें एम्पावर किया जाता था डीएम को कि वो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं ना, धारा 144 आपने सुना होगा, आप लोग बाहर नहीं जा सकते तीन चार लोगों के गुट में अगर धारा 144 लगा दी गई है डीएम के द्वारा। ये सब सीआरपीसी में ही है। ये बेसिकली पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करने के लिए, तो इसमें यही कहा गया है कि पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करने के लिए जो क्रिमिनल प्रोसीजर है उसमें होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? नहीं होना चाहिए ना, पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करने के लिए अलग प्रोविजंस होने चाहिए। लेकिन ये चीज़ें भी नए बिल में रिटेन रखी गई है। Fourth, whether the various direction of the Supreme Court of India has been codified in this proposed law. जो डायरेक्शन दिए गए हैं आज तक सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, क्या उसे कोडिफाई किया जा रहा है नए लॉज में? तो बिल जो नए बिल हैं उन्होंने प्रोसीजर फॉर मर्सी पिटीशन जो है क्या किया है, कोडिफाई कर लिया है। लेकिन अरेस्ट और बेल के जो डायरेक्शन दिए जाते हैं, है ना, वो अभी भी कोडिफाई नहीं किए गए हैं, जिसे इंक्लूड किया जा सकता है।
फिफ्थ क्या है, whether the bills try to ensure consistency of implementation. जो बिल लाए गए हैं उसमें इंश्योर की गई है कि कंसिस्टेंसी ऑफ इम्प्लीमेंटेशन हो। पहली बात इसमें क्या समझने की ज़रूरत है, कई ऐसे पनिशमेंट है जिसमें एक से दस साल की सज़ा है, एक साल से दस साल की या फिर ज़ीरो ईयर से दस साल की। जैसे कि एक ऐसा एग्जाम्पल दूं मैं आपको, the punishment is up to ten year imprisonment if a person cohabit with women whom he falsely convince that he is married to her. ठीक है, तो अगर कोई भी पुरुष महिला के साथ रहता है और बोलता है कि मैं आपसे बाद में शादी करूंगा, ये ऑफेंस की सज़ा कितनी है, जीरो से दस वर्ष। इसमें जज आपको एक दिन की सज़ा दे सकता है या दस साल की सज़ा दे सकता है, ये उसके ऊपर निर्भर करेगा, ये ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस के ऊपर निर्भर करेगा, केस बाय केस। इतनी ज़्यादा अगर रेंज रहती है तो जो कंसिस्टेंसी होती है, किसी किसी को कुछ भी सज़ा मिल जाती है, किसी को बिल्कुल कम सज़ा मिलती है। अच्छे परिवार से तो उसे जल्द से जल्द जो है छः महीने की सज़ा दे दी या फिर कुछ पैसे लेके छोड़ दिए गए। अगर बहुत गरीब परिवार से तो इस तरीके के जो डिवीज़न है वो भी आपको देखने को मिलेंगे। अच्छा लॉयर है तो वो उसे बचा लेगा, रिच आदमी है तो अच्छा लॉयर रख सकता है, गरीब आदमी अच्छा लॉयर नहीं रख सकता। तो इस तरीके से ये जो कंसिस्टेंसी है वो नहीं दिखाई दे रही है नए बिल में भी। ये रेंज को कम करने की ज़रूरत है, इस वाइड रेंज को अभी भी नए बिल्स में रिटेन रखा गया है, जिसके कारण जो कंसिस्टेंसी ऑफ इम्प्लीमेंटेशन है वो नहीं दिखाई दे रही है, इनकंसिस्टेंसी दिखाई दे रही है लोगों को सज़ा देने में। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, whether the age provision has been updated for modern norm. पहले जो एज नॉर्म्स थे आईपीसी में, उसमें ये कहा गया था कि सात साल से कम उम्र के बच्चे हैं तो उन्हें किसी भी ऑफेंस के लिए एक्यूज़ नहीं किया जा सकता। बारह साल तक इसे एक्सटेंड किया जा सकता है अगर if the child found to not have attain the ability to understand the nature and consequence of his conduct. अगर पा-, पाँच साल और एक्सटेंड कर सकते हैं, मतलब बारह साल, बारह साल तक के जो है बच्चे को एक्यूज़ नहीं किया जा सकता अगर उसकी ये क्षमता ना हो कि वो जो कर रहा है वो गलत है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। तो ये सारी चीज़ें एज बढ़ाने की भी बात की जा रही, क्या ये थ्रेशोल्ड एज को बढ़ाया जाना चाहिए मॉडर्न समय के हिसाब से। नेक्स्ट है whether <clears throat> gender related offence have been updated. The bill is in line with the Supreme Court judgment which struck down the offence of adultery section 377। ठीक है, तो जेंडर रिलेटेड अपडेट जो ऑफेंस हैं वो हो रहे हैं कि नहीं? हाँ बिल्कुल किया जा रहा है। 377 हटा दिया गया, अडल्ट्री सेक्शन हटा दिया गया, लेकिन अभी भी जो मैरिटल रेप है वो अभी भी ऑफेंस नहीं किया रखा गया है। ठीक है, मैरिटल रेप अभी भी ऑफेंस नहीं बनाया गया है। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, ऐसे कई सारे लॉज हैं जैसे लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट, जिसके वायलेशन के लिए उसमें पर्टिकुलरली ऑफेंसेस दिए हुए हैं, ठीक है, और सीआरपीसी में भी है, तो ये डुप्लीकेशन है, ठीक है, रिडंडेंसी बहुत ज़्यादा है। इन सारे एक्ट में जो सारी चीज़ें दी हुई है, स्पेशल एक्ट बना के दिए हुए हैं, सीआरपीसी से उसको हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, क्योंकि अलग से स्पेशल एक्ट बनाए जा चुके हैं। तो जो नए बिल हैं उसमें भी ये सारी चीज़ें करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा क्या हो जाएगा, ये कुछ रिफॉर्म्स की इसने बात की, सेवन इश्यूज़ की इन्होंने बात की, सात आठ इशू हो गए, जिसको इंक्लूड करेंगे तो जो सिस्टम है वो बेसिकली रिफॉर्म होगा और फेयर, जस्ट और एफिशिएंट criminaljustice सिस्टम बनेगा, ठीक। ये आर्टिकल हो गया, होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी इसमें। हमारा लास्ट आर्टिकल है rapid melting of ice sheet in West Antarctica now unavoidable, this is what it could mean. indianexpress में ये आर्टिकल आया है, जी एस वन के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आएगा उसको मैं अलग से बताऊंगा, जो कि आपके प्री पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। और बेसिकली ये इंफॉर्मेशन बेस्ड आर्टिकल है, आपको पता होना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। क्या कह रहा है, the rapid melting of West Antarctica ice sheet due to warm water waters around it is now unavoidable, no matter how much carbon emission are cut according to the new study. क्या कह रहा है कि जो वेस्ट अंटार्कटिका आइस शीट है वो लगातार मेल्ट हो रही है, किसके कारण, अराउंड वार्म वाटर होने के कारण। मतलब ये आइस शीट है, इसके आसपास जो है वार्म वाटर है और उसके कारण ये आइस शीट बहुत तेज़ी से मेल्ट हो रही है और ये अनअवॉइडेबल है। इसका मतलब क्या है, आप कार्बन एमिशन कितना भी कम कर लो, globalwarming का जो टेम्परेचर है, जो ग्लोबल राइज टेम्परेचर है वो 1.5 डिग्री कर लो या 2 डिग्री कर लो या 1 डिग्री से भी कम कर लो, तब भी ये जो आइस शीट का मेल्टिंग है इसको रोक पाना इम्पॉसिबल है। If lost completely, the ice sheet would raise the global mean sea level by 5.3 meter और 17.4 मीटर। अगर ये पूरी तरीके से आइस शीट क्या हो जाती है, मेल्ट हो जाती है, तो लगभग ग्लोबल सी लेवल कितना बढ़ जाएगा, 5.3 मीटर और 17.4 फीट, बहुत ज़्यादा होता है। मतलब इसके इतने डिवास्टेटिंग इफेक्ट होंगे ना, इतने डिवास्टेटिंग इम्पैक्ट होंगे, खास करके स्मॉल आइलैंड कंट्रीज़ के लिए डूब सकती हैं कंट्रियाँ, इतने ज़्यादा डिवास्टेटिंग इफेक्ट्स होंगे। और कोस्टल सिटीज़ के लिए जैसे कि इंडिया में है, कौन-कौन सी है, मुंबई, कोलकाता, ये सारी सिटीज़ के लिए भी बहुत बड़ा खतरा है। तो बेसिकली ये न्यूज़ थी। अब इसमें आइस शीट क्या होती है इसको समझ लेते हैं। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपके लिए हो सकता है यूपीएससी में पूछ ले। An ice sheet is essentially a mass of global ice that cover more than 50,000 square kilometer of land. ठीक है, तो ये बेसिकली क्या है, 50,000 किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर ना, किलोमीटर स्क्वायर ऑफ लैंड जो कि आइस का बना हुआ है। इतना समझ में आया, ग्लेशियल आइस का। Large enough to blanket the entirety of Uttarakhand in ice. There are two major ice sheet in the world today. First is Greenland ice sheet and second is Antarctica ice sheet. दो तरह की आइस शीट्स हैं इन पूरे वर्ल्ड में अभी, एक है ग्रीनलैंड आइस शीट और दूसरी है Antarctica ice sheet. Together they contain the two third of all the fresh water on earth. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके प्रीलिम्स में है ना इसी तरीके से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है ice seas are different from sea ice, which is the free floating ice that surround the polar region. Sea ice is created by sea water freezing. ठीक है, तो सी आइस डिफरेंट है और आइस शीट डिफरेंट है। ठीक, सी आइस क्या है, जो पोलर रीजन के आसपास जो है फ्लोट करती रहती है। बेसिकली जो भी पानी आसपास का रीजन है, है ना, मेल्टेड वाटर है, वो अगर ठंड में फ्रीज हो जाता है तो उसे सी आइस कहते हैं। और ice sheet is a different thing, पूरा का पूरा ये क्या है, शीट है आइस की बनी हुई। ठीक, और इसी जो शीट है इसमें two third of water present है, फ्रेश वाटर। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके प्री के लिए। अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट वर्ड है जो आपको याद रखना है, वो है अमुंडसेन सी। इसको आपको याद रखना है, अंटार्कटिका में है। ठीक है, एक बार इसकी ज्योग्राफी भी देख लेना जो आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। एक बार गूगल करके थोड़ा सा देख लो, हो जाएगा। ठीक, तो ये अमुंडसेन सी आपको पूछा जा सकता है अंटार्कटिका में, western Antarctica. Thank you and enjoy your day, और सब्सक्राइब करो, है ना। चलो।